हेलो दोस्तों, आपका मेरी यूटुब चैनल साइन्स क्लास में स्वागत है तो आज हम पढ़ेंगे चैप्टर थ्री जो की है फाइबर टु फैबरिक तो आपने फाइबर टु फैबरिक क्लास 6 में भी पढ़ा ही है तो इसके बारे में हमें पता चला है कि हमें वूल जो होते है वो सिल्क या वूल हमें एनिमल से मिलते है और जो फाइबर से होते है वो हम प्लान से उप्टेन कर सकते है तो वूल जो होते है वो फ्लीस जो की है हेर और शीप और याक से उप्टेन कर सकते है और silk fiber जो होते है वो cocons जो होते है silk moth के उससे हम obtain कर सकते हैं तो sheep जो होते है वो यहाँ पे आपका figure दिखाएगा है एक sheep का animal fibers wool and silk तो wool जो होता है वो sheep goat yak या दूसरे animals से भी पाए जाते हैं wool yelling animals जो होते है वो अपने body पर hair bear करते हैं जैसे कि यह है तो hair जो होता है वो lot of hair को trap कर देता है उनके में उनके भीतर जो होता है air trap हो जाते है और एक air जो होता है वो poor connector of heat होता है तो इससे animals जो होता है उन्हें करमात मिलते हैं उन hair से तो दो तरीके का hair होता है sheep के उपर तो fibers जो होते है वो हमें दो तरीके का मिल सकता है जैसे है तो यह पैरिंट जो होते है उन्हें specially chosen करते है जो कि यह शीप जो होता है उनके भी soft under hair ही हो जाते है उन्हें एक ही तरीके का पाए जाता है तो यह selective पैरिंट जो होते है और वो special characters को bear करते है अपने offsprings पर भी तो उसे हम कहते हैं selective breeding तो animals that yield wool तो animals जो होते है वो different countries में पाए जाते है जैसे है शीप उल और याक उल जो है वो हमें टीबेट या लदाक में ज्यादातर मिलेगा मोहेर जो है वो एंगोरा goat से बिलॉंग करता है और यह जामु और कश्मीर में पाए जाते है और wool जो होता है वो goat hair जो कि कश्मीरी goat जो होता है वो soft होता है और यह shawl बनाने में काम आते हैं जैसे उन्हें कहते हैं पश्मीना सौल यह जाता तर बहुत फेमस है तो फ़र जो होता है वो hair है उनके body purge जाकी camels है उसको भी हम wool के तरीके में यूज कर सकते है लामा है और अल्पका है जो कि सौट अमरीके में पाए जाते है तो उससे भी हम wool को yield कर सकते है या उप्टेन कर सकते है तो 3.2 में आपको यहाँ पे एक अक्टिविटी दिया गया है जैसे यहाँ पे आप देख सकते हो फिगर है याक का, लामा का, अल्पका का और कैमल का जिसका हम wool को use कर सकते है गोठ है, अंगोरा गोठ है तो यह है आपके सारे figures from wool to fiber तो wools जो होता है जो fibers जो है वो wools को कैसे उप्टेन करेंगे तो wools जो होता है वो ships के rare करने से होता है जैसे उनके hair जो होते हैं, body पर तो उसे हम कारते हैं और उसे wool में convert करते हैं, तो यह process होता है rearing और braiding of ships का तो जोमू और कश्मीर में ज्यादा तर पाए जाते है हिमाचल प्रदिस है और नाचल है सिक्किम है और नाचल प्रदिस है उत्राँचल है या plains of Aryana, Punjab, Rajasthan, Gujarat है तो उसे हम shippers जो होते हैं वो ships को चारा लेवारे उन्हें हम देख सकते हैं grazing करते हुए ships को वो चाराते हैं और जो ships होते है वो harve¿ high house होते है और वो grass और leaves ही खाते हैं तो grazing ships जो होते है वो feed करते हैं mixtures of pulses corn, जो और oil cake से में materials जो होता है left हो जाते है oil के उपर तो oil जो seeds होता है उससे वो खा सकते हैं और minerals भी खाते हैं तो विंटर में जो होता है, शीप जो होता है, वो उन्हें बाहर रखते हैं, इंडोर्स में, और उन्हें लीप्स या ग्रेंज और ड्राइफ फोडर को खाने के लिए छोड़ देते हैं, तो शीप जो होता है, वो रियर करते हैं, many parts of the country में, for wool के लिए, जो कि हमें some, name of the some breeders of sheep, we are in our country for producing wool, तो को यहां पर नाम देने हैं, कि आपको country में जितने producing wool है, तो शीप जो क्वालिटी हमें देते हैं, quality हमें produce करते हैं, तो आपको यहां पे, जैसे आपको यहां पे, table 3.1 है, name of the breed, quality of wool, और state wear form, तो कहां कहां पाए जाते हैं, उनके नाम है, तो यहां पे है आपका process, processing fiber into wool, तो process क्या होता है, step 1 है, आपका the fleas of the sheep along with a thin layer of skin is removed from its body, तो उसके skin जो होता है, उनने रिमोव किया जा और यह machines के द्वारा भी use करते हैं, या barbers जो होता है, वो shave of hair तो उससे भी use कर सकते हैं, machines के द्वारा यूज करते हैं, और जो hair removed हो जाते हैं, वो hot weather में ज्यादा तर यूज करते हैं, और यह enable करता है, शीप को survive करने में, without the predictive coat of hair, तो यह predictive coat जो होता है, उनने summer में तो काम न इसको provide करने में help करता है, woolen fiber जो होता है, वो process करते हैं, woolen yarn को, और sharing जो होता है, वो sheep को hurt नहीं करते हैं, क्योंकि यह hair जो होता है, उनके furthest shapes of beard, तो उनने काटे जाते हैं, तो इससे उनने ज्यादातर hurt नहीं होते हैं, और जो upper mode layer होते है, वो skin dead हो जाता है, almost, तो इसलिए जो sheep को होता है, वो उसके hair जो होता है, उनके loss किये जाते हैं, जिने काटा जाता है, वो फिर से उग जाते हैं, step two में है, आपका the shared skin with hair is thoroughly washed, तो उसे धोया जाता है, in tanks, या remove कर रहे हो, dust या dirt को, तो उसे हम कहते हैं scouring, और scouring जो होता है, machines के द्वारा भी कर सकते हैं, जैसे आपके figure दिखाएगा है, sharing of a sheep, जिसमें बाल काट रहे हैं, दूसरा है आपका, यहाँ पे scouring in tanks, जिसने साफ कर रहे हैं, दिसरा है scouring by machines, और rolling into yarn, तो third है आपका sorting, तो after scoring, तो scoring के बात करता है, sorting, और जो hair skin होता है, वो factory में sent किये जाते हैं, और different textures होते हैं, उनमें separate किये जा इसे burst कहते हैं, उसे fibers के द्वारा पिक के जाते हैं, from the hair, और इसे same burst जो होते है, वो sometimes हमें आरे sweater पे आ जाकते हैं, तो यह fiber जो होते हैं, उसे scout करते हैं, फिर से साफ करते हैं, और dry करते हैं, और यह wool जो होता है, रेडी होता है fiber को convert करने के लिए, fiber में convert हो जाते हैं, तो step 5 में हैं, तो fibers जो होते है, उन्हें different colors में convert करते हैं, या ön ernutos लगाया जाता है, जैसे कि black और brown है, या white है, तो six में है, the fibers are straight, तो उसे straight किया जाता है, उन्हें कॉम किया जाता है, या roll करते हैं into yarn, और इस में जो होता है, sweaters के लिए कामाते हैं, shorter fibers के लिए कामाते हैं, या woven cloth के लिए ये काम आते हैं, जैसे है process of fiber into wool can be represented as following, sharing किया जाता है पहले, फिर scouring, sorting, cleaning of birds, और उसके बाद dyeing या rolling, यहाँ पे है silk का, तो silk fiber जो होते हैं, वो animal fibers से हमें obtain किये जाते हैं, silkworms जो होते हैं, उन्हें silk fibers कहते हैं, और जो rating of silkworms है, from obtaining silk, तो silk से पाई जाते हैं, हम obtain कर सकते हैं, तो उसे हम कहते हैं sericulture, जैसे आपको यहाँ पे बोला भी है, कि आपको list बनाना है, kinds of silk में, कितने तरीके के होते हैं, तो life history of silk moth के बारे में पढ़ेंगे, तो female silk moth जो होता है, वो एक को ले करता है, और जो hatch हो जाता है, लार्वा में, उसे हम कहते हैं caterpillars या silkworms, और यह grow करते हैं size में, और जो caterpillar होता है, वो next stage of life history में present होते हैं, जैसे उसे कहते हम pupa, तो यह जो होता है net को, अपने आपको net जैसा वीप कर देता है, और उसे हम कहते हैं, During this moments of the hair, the caterpillar's cigarette's fiber made of out, तो उसे fiber, जो होता है, protein का बना हुआ, उसे एक्स्पोजर करता है, और उसे silk fiber में convert करता है, तो caterpillar जो होता है, वो अपने आपको cover कर देता है, by silk fibers से, और वो pupa में convert हो जाता है, तो उस covering का हम कहते हैं, और जो कोकुन होता है, वो अंदर ही होता है, inside continue क करता है, उसका development, और जो silk fibers होते हैं, उसे हम weaving of silk cloth में use कर सकते हैं, और जो silk yarn होता है, जो कि अप्टेन करते हैं, हम कोका या कोकुन से, of the silk moth, तो ये variety of silk moth होते हैं, तो ये different हो जाते हैं, एक अदर से, या similar भी हो सकते हैं, texture में ये different होता है, जैसे कि कोई smooth होता है, तो कोई coarse hard होता है, या shiny होता है, जैसे कि है तसकर silk, moga silk और coarse silk, etc. तो ये different कोकुन से हमें different types of moth मिलते हैं, तो most common silk moth जो होता है, उसका नाम है mulberry silk moth, तो ये common में पाए जाते हैं, इसका moth जो होता है, वो soft होता है, lusherous होता है, shiny होता है, या elastic होता है, और ये vividly colors में dry हम कर सकते हैं, और जो sericulture है, या culture of silk worms, तो ये बहुत बड़ा, यानि कि occupation of India है, पुराना occupation है इंडिया का, इंडिया में produce किये जाते हैं, इसे plenty of silk worms in a commercial scale में, तो large scale में ये पाया जाते हैं, तो 3.5 है activity, 3.6 भी activity है, यहामें आपको caterpillar जो है, provide different types of silk, तो उसके नाम देने को बोला है, या collect कर pictures, different bonds का, उससे कहा गया है, तो यहाँ पे देखेंगे, from cotton to silk, तो यह cotton जो होता है, वो silk में कैसे convert होता है, तो obtaining silk, जो है, moth को rare करते हैं, cockons में, और हम collect करते हैं, silk threads के द्वारा, तो raring silk worms में, जो है, एक female silk moth होता है, वो hundreds of eggs को ले करते हैं, at a time में, जैसे कि आपका figure दिखा गया है, एक female silkworm है, moth with eggs, तो है, hundreds of eggs है, जिसे ले किया गया है, और जो eggs होते है, वो store होते है, carefully on strips of cloth या paper में, या silkworm farmers जो होते हैं, उनमें, रख देते हैं, carefully और जो farmers होते हैं, वो under hygienic conditions में, रखते हैं, या suitable conditions को देखते हैं, जैसे कि temperature और humidity में, यानि कि एक जो होता है, व में, और जो larva hatch होता है, उनके eggs से, तो ये mulberry trees करता है, जैसे यहाँ पे है, leaf of mulberry, तो ये mulberry leaves है, तो उस larva को हम कहते है, caterpillars या silkworms, वो mulberry plant को, या leaf को खाते हैं, day या night को, वो सुबह से रात तक खा जाते है, तो उससे उनका size होता है, वो increase होता है, जैसे कि यहाँ पे है, 3.10 में, जो यहाँ पे caterpillar दिख रहा है, वो feed कर रहा है, mulberry leaves के उपर, तो उनका ये size बड़ा हो जाता है, और वो cocoons में convert हो जाते है, तो लार्वा जो होता है, वो clean bamboo में भी हो सकता है, या उसे हम chop कर सकते है, mulberry leaves को, और after आपको 25-30 days के अंदर caterpillars जो होता है, वो stop, वो खाना ब में spin करते हैं, जैसे कि यहाँ पे है figure 3.10 में, यह है आपका figure, वो cocoons में convert होते हैं, तो उसमें small racks होते हैं, या twigs होते हैं, उन्हें provide कर सकते हैं, वो cocoons को attach करने के लिए, और जो caterpillar या silkworm है, वो spin करते हैं, वो cocoon को अपने भीतर, तो उससे depth-up होता है, silk moth, तो processing silk, जो एक प fiber को अपने के लिए, यूज कर सकते हैं, और जो cocoons होता है, वो sun के ऊपर, या boiled exposure to steam के लिए रग देते हैं, और जो silk fibers होता है, वो separate हो जाते हैं, और जो process उसमें present होता है, जो thread के ऊपर cocoon को use कर सकते हैं, as a silk, तो silk के द्वारा उसे use कर सकते हैं, तो उसे हम कहते है, reeling the silk, और thread या fiber, वो silk के द्वारा निकल जाए, separate हो जाए, और वो cocoon से separate हो सके, और उसे हम silk fibers में use कर सके, silk fiber जो होता है, वो spoon होता है, silk thread में, या woven करते हैं, by weavers, तो weavers जो होते हैं, उन्हें woove करने के लिए, यानि बनाने के लिए use करते हैं, जो किया silk cloth में convert हो जाते हैं, तो यह आ मैं अपने next video पर आपके लिए discuss करूँगे, तब तक के लिए देखते रहें मेरी channel को, like नहीं किया तो कीजिए, subscribe कीजिए, ताकि आपको मेरे channel से related updates मिलते रहें, तो मिलते हैं मेरे next video पर,